नमस्कार इन छे चीजों से आपने दोस्ती कर ली न जिहुन में तो मेरा दवा है आप से आप किसी भी विपत्ति से आप किसी भी समश्या से आप किसी भी बड़े से बड़े बारी वर्क भी कोई आपके उपर आ जाएगा ना तो आप चुटक्यों में उसको दूर कर लोगे उसको अहल कर लोगे लेकिन आपके अंदर उसके लिए ये छे चीजे होनी जी तभी आप जीवन में हर तरह की प्रोब्लम्स फैस कर पाऊगे नमबर वन सिक्सा एजुकेशन अगर आपको जिन्द्गी में कई आगे बढ़ना है किसी लेवल में पहुचना है तो फॉस्ट आपको शिक्सा में बहुत कुछ सीखना होगा तो आप आगे कैसे बढ़ने की पहली सीडी है सिक्सा एजुकेशन उससे ही इंसान समाज में इस्तान पाता है समाज में योग्जिता पाता है और समाज मान सम्मान पाता है इसलिए फॉस्ट और वोल सिक्सा अपने जीवन में उतार ले आप जीवन में कहीं ठोकर नहीं कहोंगे इसेकंड विनमरता अपने वेवार में विनमरता लाइए अगर आपके वेवार में जितनी विनमरता होगी ना उतना आपको मान सम्मान और समाज में आपका इस्तान मिलेगा जो व्यक्ति अहंकरी होता है जो व्यक्ति बार बार कोद करता है उस व्यक्ति का समाज में उसके बिजनिस के स्थेत्र में वहां कहीं नोकरी करता है उस स्थेत्र में उसका सम्मान नहीं होता है सम्मान सिर्फ विनम्र व्यक्ति को मिलता है इसलिए विनम्रता अपने जीवन में उतारिए अगर आपको मान, सम्मान और इस्तान पाना है समाज में तो थर्ड, सहस जीवन में किसी भी कारी करने के लिए सहस होना बहुत जुरूरी है अगर कोई विपत्ती आए और आपके अंदर साहस नहीं है उस विपत्ती को दूर करने का भले ही आपके पास योगिता है उस विपत्ती को दूर करने का लेकिन आपके पास साहस नहीं है ना तो आप उस विपत्ती को दूर नहीं कर पाओगे आप और कटिनाईयों में गिरते जाओगे आप और मुस्किल में गिरते जाओगे इसलिए कोई भी विपत्ति आए तो उसको दूर करने के लिए साहस होना बहुत जुरी है पले आपके अंदर शम्ता है उस विपत्ति को दूर करने का लेकिन साहस नहीं है तो वो विपत्ति आप दूर नहीं कर पाओगे फौर्थ अच्छे कर्म जीवन में हमेसा अच्छे कर्म करते रही है किसी की बलाई करिए किसी को अच्छी सला दे अपने लिए अच्छे कर्म करते रहे हैं जिनकी में आप बहुत आगे बढ़ोगे अगर आप में बूरे कर्म किये न तो आप तो नुकसान में रहोगे रहोगे साथ में आपका परिवार भी नुकसान चलेगा जीवन में आगे बढ़ने के लिए जीवन में कुछ करने के लिए जीवन में समाज में इस्तान युगता पाने के लिए अच्छे कर्म होना भी बहुत जरूरी है अच्छे कर्म के साथ में आपके अच्छे अच्छे संस्कार चलते हैं आपके हर चीज आपके साथ में चलती है और हर लोग आपकी तारीफ करते हैं फाइप, सच बोलने की आदत सच बोलने की आदर डालें सच बोलने की आदर डालोगे ना तो क्या होगा आपको पता है लोगों का आपके उपर विश्वास क्रियेट होगा लोग आपको बिलीव करेंगे और जब आपको पता है जब लोग जब समाज आपके उपर बिलीव करने लग जाए ना तब समझ ले कि आपने दुनिया में सबसे बड़ी चीज हासिल कर लिए आज के टाइम में अभी जो परजेंट टाइम चल रहाना है उसका यही मतलब है अगर आपके उपर लोगों का विश्वास नहीं है ना तो आपका कोई मतलब नहीं है लोगों का अंदा विश्वास होना चाहिए आप डाली शिक्स इस्वर में विश्वास करें आप अच्छा चकर्म और अच्छा चकारी करने के साथ में इस्वर में अध्यत्म में भी विश्वास रखिए इस्वर में विश्वास रखिए क्या होता है एक अंद्रूनी आत्म सक्ति मिलती है अगर आपके मुस्किल में होते हो आप किसी बड़ी विपत्ती में फस्टे हो ना जब आप आत्यत में की सक्ति से जुड़े होते हैं तो अपने आप में अंदर एक विश्वास जगता है एक सक्ति पेदा होती है उस समझ्या से लड़ने के लिए इसलिए आगे जीवन में बढ़ना है तो ये छे आदतें अपन जीवन में उताले आप हर तरह की विपत्ती से लड़ जाओगे और कभी पीछे मुड़के नहीं देखोगे इसी के साथ आज यहीं मेरे वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की न में दे रहे